हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनू आप सभी का दोस्त। तो आज का हमारा जो वीडियो है इसमें मैंने आईटीआई के कारपेंटर ट्रेड के स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का यहाँ पे कलेक्शन किया है। यहाँ पे हमने टोटल 170 क्वेश्चंस को प्रिपेयर किया है, जो कि हमने लिए हैं भारत स्किल्स के क्वेश्चन बैंक से, क्योंकि आपके एग्जाम में जितने भी प्रश्न आते हैं वो सारे के सारे भारत स्किल्स के क्वेश्चन बैंक से ही पूछे जाते हैं। इस वीडियो के अंदर हम इन सभी प्रश्नों को नहीं करने वाले हैं, बल्कि वीडियो के लिए मैंने सिर्फ दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को रखा है जिनको हम इस वीडियो में करेंगे, और बाकी के जो प्रश्न होंगे उनके आप PDF Download कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। वहां से जाकर के आप PDF को इजीली डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना ज़्यादा समय लिए। यहाँ पे सबसे पहला प्रश्न दिया गया है कि स्टील रूल में एक फिट कितने इंच से बनता है। तो एक फुट जो होता है वो 12 इंच से मिलकर के बनता है, जो कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही है। दूसरा प्रश्न है, portable power circular saw machine में एक्स के रूप में चिन्हित भाग क्या है। तो यहाँ पे जो आपको कटर दिखाई दे रहा है, इसमें जो ये नट होता है ये एंटी क्लॉकवाइज दिशा में घुमाया जाता है और इसको टाइट किया जाता है ब्लेड को फिक्स करने के लिए। तो ये जो नट है इसे हम आर्बर कहते हैं, जो कि ऑप्शन बी आपका सही है। तीसरा प्रश्न है, हैमर का नाम क्या है। तो यहाँ पे जो आपको हथौड़ा दिखाई दे रहा है, इसका इस्तेमाल कीलों को ठोकने के लिए भी किया जाता है और उनको वापस से निकालने के लिए भी किया जाता है। इसे हम क्लो हैमर कहते हैं, जो कि ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही है। चौथा प्रश्न है, फाइल का नाम क्या है। तो यहाँ पे जो आपको रेती दिखाई दे रही है, इसका इस्तेमाल लकड़ियों को घिसाने के लिए किया जाता है। तो इस फाइल को हम कहते हैं रास्प कट फाइल, जो कि ऑप्शन ए आपका सही है। पांचवा प्रश्न है, बांस की लकड़ी के गुण क्या है। तो जो बांस की लकड़ी होती है, एक तो वो मजबूत होती है, दूसरा वो लचीली भी होती है। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, ये लचीला है और मजबूत है। छठा प्रश्न है, प्लो प्लेन का क्या फायदा है। प्लो प्लो का हिंदी में मतलब होता है खेत में चलने वाला हल। तो जब हल चलता है तो वहां पे एक वी आकार की झिर्री जो है बनती है। तो ये जो वी आकार की झिर्री बनती है, इसी तरह लकड़ियों में भी जो है कहीं पर जो वी आकार की झिर्रियां होती हैं उनकी फिनिशिंग करने के लिए प्लो रंदे का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, ग्रू को प्लेन करना। तो यहाँ पे जो वी ग्रू बना हुआ है इसकी फिनिशिंग करने के लिए प्लो प्लेन का हम इस्तेमाल करते हैं। सातवां प्रश्न है, लकड़ी की सीजनिंग का उद्देश्य क्या है। तो लकड़ी की सीजनिंग का मतलब होता है लकड़ी में से नमी को निकालना। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, नमी को निकालें। आठवां प्रश्न है, पेंट को पतला करने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है। तो गाढ़ा जो पेंट है उसको पतला करने के लिए हम उसके अंदर तारपीन का तेल मिलाते हैं, जो कि ऑप्शन सी आपका सही है। नौवां प्रश्न है, पेंटिंग से पहले कोट का नाम क्या है। तो पेंटिंग करने से पहले जो एक कोट किया जाता है किसी भी लकड़ी, धातु या दीवार पर, तो वो जो कोट होता है सबसे पहला उसे हम कहते हैं प्राइमिंग, जो कि ऑप्शन ए आपका सही है, जिससे कि उस पर जो पेंट किया जाएगा उसमें अच्छी फिनिश आएगी और उसका जीवन काल भी बढ़ेगा। दसवां प्रश्न है, ट्विस्ट ड्रिल बिट्स बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है। तो लकड़ी के अंदर सुराख करने के लिए जो हम ड्रिल के अंदर एक ट्विस्ट ड्रिल बिट इस्तेमाल करते हैं वह हाई स्पीड स्टील धातु की बनाई जाती है, जो कि ऑप्शन डी आपका सही है। बहुत सारी बुक्स में आपको एच एस एस भी देखने को मिलेगा, यानी कि हाई स्पीड स्टील। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो हो गया है कंप्लीट। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अगर आपका कोई और सवाल है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।